वेलकम टू मैं चैनल अर्चना फैशन डिजाइनर तो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोग अच्छी होंगे स्वस्त होंगे तो देखिए फ्रेंड से एक आसान सा बुनाई डिजाइन लेकर आई हूँ अगर आप लोग विगिनर्स हैं तो इस डिजाइन को बहुत आसानी से बना सकते हैं इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको 4 के मल्टिपल में स्टिचे लेने 3 स्टिच एक्स्टा रखना है तीन की गुने में फन दे लीजेगा तीन फंदा एक्स्टा रखिएगा और यह जो डिजाइन है आपका front side से start होगा यानि की सीरी तरफ से हम अपने design को start करेंगे और सिर्फ दो सलाईयों में बनाई design बनके complete हो जाता है जो दो सलाईयां बताऊंगी, skip मत कीजेगा, ध्यान से देखीजेगा तो देखे pattern की first row है, यह मेरी, मैं front side पे हूँ तो पहले मैं एक फंदा ऐसे edge stitch का सीधा बना लुए, ठीके इसके बाद यहां से हम repeat pattern start करेंगे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे 1, 2, 3 यह जो चार फंदे हमने बनाई edge stitch को छोड़ कर यही repeat करेंगे धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदा उल्टा 1, 2, 3 धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदा उल्टा 1, 2, 3 धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदा उल्टा 1, 2, 3 दागा पीछे एक फंदा सीधा है जिस टिच को हम सीधा बना लेंगे इस तरह से अब हम आ गए अपनी पैटन की रो नमबर टू पर तो पहला फंदा हम ऐसे स्लिप कर लेंगे इसके बाद देखे एक फंदा हम यहाँ पे उल्टा बनाएंगे एक फंदा हम सीधा बनाएंगे इसके बाद दागा अपनी तरफ यहाँ पर तीन पंदा उल्टा वन टू प्री थी ठीके तो यही हम आगे भी रिपीट करेंगे धागा पीछे फिर एक फंदा सीधा बस इतना ध्यान लखेगा स्टार्टिंग में हमने जब फर्स्ट रू बनाई थी तो पहला फंदा सीधा बनाया था एजिस्टिच के बाद यहां पर उल्टा बनाना है एक फंदा उल्टा बना देंगे उसके बाद सिरम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे एक फंदा सीधा तीन फंदा उल्टा फिर एक फंदा सीधा तीन फंदा उल्टा धागा पीछे फिर से देखो एक फंदा सीधा तीन फंदा उल्टा वन तू त्री एक फंदा सीधा तीन फंदा उल्टा वन तू त्री धागा अपनी तरफ ही रहेगा edge stitch को हम उल्टा बना लेगे इस तरह से तो देखे ये जो दो सलाईयां हमने बनाई है यही हम बार-बार repeat करते हुए जाएंगे ठीके यही दो सलाईयां बस repeat करते हुए जाना है एक बार फिर से देखेंगे पहला फंदा स्लिप करके धागा खेर पीछे रहेगा एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ तीन फंदा उल्टा 1, 2, 3 धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ तीन फंदा उल्टा 1, 2, 3 एक फंदा सीधा तीन फंदा उल्टा 1, 2, 3 एक फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा, वन, टू, थ्री, एक फंदा सीधा, और एजस्टिच को हम सीधा बनाएंगे, इस तरह से देखिए, यह डिजाइन दोनों तरफ से एक जैसा बनके आएगा उल्टी साइट से आपको ध्यान दखना है, फर्स्ट रू हमने बनाई थी, पहले एक फंदा सीधा बनाया था, लेकिन अब सीधा नहीं बनाएंगे, एक फंदा पहले उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे, अब यहां से हम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे, एक फंदा स स्किन केर, हेर केर, मेकप रिटोरियल के वीडियो बनाती हूँ, तो एक बाद देखिएगा, हो सकता है, कोई नहीं कोई वीडियो आपके काम का हो, आपको पसंद आए, तो प्लीज मेरे उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजएगा, प्यार सपोर्ट दीजएगा, जैसे देखिए, इस तरह से हमने ये दोनों सलाईया बना ली, तो मैंने आपको दो बार रिपीट करके बता दिया, देखो दोनों तरफ सी डिजाइन ऐसे, और ऐसे देख रहा है, ठीक है, जब आप इससे गोर जादा फंदों पे बनाएंगे, तो ये डिजाइन देखो इस तरह स ये देखो, फ्रेंड साइड से बहुत खुबसूरत बन किया आता है, आप इससे ट्राइ जरूर कीजिएगा, बहुत प्यारा डिजाइन है, इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डालिएगा, बच्चों के बढ़ों के जैन, स्वेटर लेडी, स्वेटर कार्ड ब्लैंकिट में भी आप इससे डाल सकते हैं, क्योंकि ये दौना तरफ से एक जैसा देखता है, उल्टा सीथा कैसे भी आप यूज करेंगी, एक ही जैसा दिखाई बिता है, तो आप उसमें इसको यूज कर सकते हैं, फ्रेंट साइड से यसे, रॉंग साइड से ऐसे देखत है, तो गाईज अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आए हो, तो मेरे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजेगा, आप लोग चैनल पर पहली बार आएं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, बैल बटन के साथ, बैल